हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है कुक विद रेनू हिंदी में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Rava ladoo मुंह में ही खुलने वाले। तो चलिए दोस्तों, आज की मज़ेदार रेसिपी है जो बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ लिए मैंने ढाई सौ ग्राम सूजी। सूजी को हम घी के अंदर भून लेंगे, सूजी को कलर चेंज होने तक। और यहाँ लिए मैंने किशमिश, यहाँ लिए बादाम, यहाँ लिए पिस्ता कतरन, यहाँ लिए हमने खोपरा घिसा हुआ, और यहाँ लिए हमने काजू, यहाँ लिए इलायची पाउडर। तो सबसे पहले चलिए हम गैस पे चढ़ा लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे। तो यहाँ हमने गैस पे चढ़ा दी कढ़ाई। कढ़ाई में डाल लेते हैं घी। मैंने तीन चम्मच करीबन घी को डाल दिया और घी हमारा अच्छे से पिघल गया है। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, सूजी को सेकने से पहले हम ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेते हैं। और मैंने यहाँ पे हमने टुकड़े करके लिए, आप साबुत भी फ्राई कर सकते हो। सबको हल्का हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे और धीमी गैस पर करें, आप हाई गैस पे नहीं करें फ्राई। हमने देखिए सारे ड्राई फ्रूट है जो फ्राई कर लिए, काजू, बादाम, पिस्ता, किशमिश को भी। अब हमारे यहाँ इधर घी बच गया है तो इसी में हम सूजी को फ्राई कर लेते हैं या फिर भून लेते हैं और लगातार इसको चला लेंगे सूजी को कलर चेंज होने तक। चलाना हमें बिल्कुल भी रुकना नहीं है, लगातार चलाते रहें। और अगर आपकी थोड़ी सी भी सूजी सूखी सूखी लगती है तो आप घी ऊपर से भी डाल के भूनें, मगर इसको घी के अंदर ही बिल्कुल भी आपकी सूजी जब भूने ना तो बिल्कुल सूखी नहीं होनी चाहिए। यहाँ देखिए हमारी सूजी है जो हल्की सी सिक चुकी है और करीबन हमारे को दो मिनट हो गए इसको सेकते हुए। और अब डाल देंगे यहाँ पे हम खोपरा। तो खोपरे भी हमारे सूजी के साथ में ये भी हल्का सा फ्राई भुन जाएगा और अच्छे से इसके साथ में खोपरे और सूजी को भी थोड़ा सा हल्का सा और भूनेंगे हम। तो यहाँ पे हमने करीबन टोटल चार मिनट तक इसको लगातार हमने भून लिया है सूजी को। और अब डाल देते हैं यहाँ पे हम बूरा शक्कर और मीठा अपने हिसाब से ले सकते हो कम ज़्यादा। और बूरा शक्कर को भी अच्छे से मिला लेंगे सूजी के साथ में। और इधर ही हम डाल देते हैं यहाँ पे ये हमने ड्राई फ्रूट फ्राई करके रखे हैं यो, और अच्छे से मिला लेते हैं सभी चीज़ों को। तो यहाँ हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया। अब डालेंगे यहाँ पे लास्ट में इलायची पाउडर। और आप चाहो तो भूरा शक्कर के बदले में आप शक्कर भी ले सकते हो, या फिर आप पूरा शक्कर नहीं हो तो आप शक्कर को भी पीस के ले सकते हो। आप तीनों ही तरीके अपना सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगे उस तरीके से। तो बस यहाँ पे हमारा ये बन के बिल्कुल रेडी है। अब बनाएंगे इसके लड्डू। तो ये देखिए अभी सूखा सूखा सा लग रहा है ना, हल्का सा। अब क्या करेंगे, या तो आप थोड़े से इसमें दूध डाल लें या फिर मलाई डाल लें। मैं यहाँ दूध डाल रही हूँ, करीबन एक कप दूध लिया है। और दूध डालने के बाद में मिला लेते हैं हम। दूध को हमने अच्छे से मिला लिया और गैस को कर देते हैं बंद और इसको नीचे उतार के हम ठंडा कर लेंगे हल्का सा, फिर हम इसके बनाएंगे लड्डू। और ये आप एक ज़रूर ध्यान रखें, ये इस तरीके का गीला सा होना चाहिए, सूखा सूखा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके लड्डू है जो बंधेंगे नहीं इस तरीके से। यहाँ देखिए अच्छे से ठंडा हो गया। अब हम इसके लड्डू बना के देखते हैं। ये देखिए आराम से बनना है, आपका इतना ही गीला होना चाहिए। और देखिए ज़्यादा सूखा में नहीं बनाए तो आपके लड्डू हैं जो बंधेंगे नहीं इस तरीके से। ये देखिए हल्के हाथ से बनाइए आप, ज़्यादा दबाते हुए नहीं बनाए, ठोस बनेंगे क्योंकि अंदर से ये। और इस तरीके से हल्के हाथ से बनाते हो तो आपके लड्डू है जो बिल्कुल हल्के हल्के रहेंगे। ये देखिए, ये देखिए तो ये बन गया हमारा लड्डू। और इसी तरीके से हम सारे लड्डू है जो बना के तैयार कर लेंगे।